My dear students, इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं, आपके समनी में प्रस्ण लिखने जा रहा हूँ, What is sentence? Sentence क्या है? Define the sentence, write the definition of the sentence. Sentence क्या है? Sentence को परिभासित कीजिए, sentence का परिभासा लिखिये, write. Sentence क्या है? जैसे हमने आपके सामने दो sentence हम आपके सामने लिख रहा हूँ, Mohan, Place, Cricket. एक sentence हमने ये आपके सामने लिखा है, और दूसरा sentence जो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, वे लिख रहा हूँ, Cricket, Place, Play, Mohan, और राइट? दो हमने आपके सामने sentence लिखे हैं. Can you tell me कि आप मुझे बता सकते हैं कि इन में sentence कौन सा है और कौन सा sentence नहीं है? तो आप बहुत बेसिकलिए आप कहेंगे, सरी जो पहला वाला है न ये sentence है, बट ये जो दूसरा वाला है ये sentence नहीं है. तो यहीं से आपको इसका definition समझ में आएगा. मैं आप से पूछूं, इसमें कितने words का group है? इसमें words तो हैं, और group है, words का यानि सब्दों का group है, three words हैं. कितने words हैं? इस sentence में, in the first sentence, there are group of three words, तीन सब्दों का समू है, and in the second sentence, तीसरे sentence, दोसरे वाले sentence में भी देखते हैं, कि words हैं, और उस सब्दों का group है, और इसमें भी words कितने हैं? तीन words हैं, लेकिन आप एक को sentence करें और एक को sentence नहीं करें, different क्या है? different यह है, यह grammatical rules को follow करता है, बट यह grammatical rules को follow नहीं करता है, दूसरी चीज, यह well-arranged group of letters, group of words है, यानि सब्दों का सू बेवस्थित करम है, और यह वाला not well-arranged group of words है, यानि सब्दों का सू बेवस्थित करम नहीं है, और यहीं से इसका definition निकल कराता है, अगर हम लोग sentence का definition लिखना चाहें, तो इस प्रकार से लिख सकते हैं, sentence is a well-arranged group of letters होगा या words होगा, sentence is a well-arranged group of words और उसका कोई मतलब भी तो निकल के आना चाहिए, which makes sense, sentence सब्दों का एक ऐसा सू बेवस्थित समूह होता है, जिसका एक तारकिक अर्थ होता है, right, जैसे example के तौर पे एक दो और हम sentences लिखते हैं, जैसे हमने लिखा, आयत is a beautiful girl, आयत एक सुन्दर लड़की है, right, और sentences आप लिख सकते हैं, I speak मैं बोलता हूँ, right, और आप दो चार sentences लिख सकते हैं, आप खुद बना के देख सकते हैं, कई sentences आप उदाहरर के तौर पे लिख सकते हैं, लेकिन आपने सबसे ज़्यादा ध्यान क्या रखना है, sentence is a well-arranged group of words, which makes sense, ठीक है, अगर सिर्फ group of words और विल आरेंजन ना हो, तो grammatical rules को follow नहीं करेगा, fulfill नहीं करेगा और उसका कोई sense निकल कर नहीं आएगा, तो वो sentence नहीं कहलाएगा, right, हमारे पास राधा हैं, राधा जी है, राधा कुक्स, राधा बनाती है, क्या बनाती हैं, फूड बनाती हैं, भोजन बनाएगी, तभी तो आप खाईएगा, चलिए तो ये आपका संटेंस क्या होता है ये हमने कवर किया है एक दो संटेंसे आप कमेंट में जरूर लिख कर भेजें